Good morning students. Hindi की क्लास में आज हम हिंदी ग्रामर का चैप्टर सिक्स उपसर्ग और प्रत्यय, जो हमारा चैप्टर है, इस चैप्टर को डिस्कस करेंगे। इस चैप्टर में टू सब टॉपिक्स हैं, उपसर्ग, प्रत्यय। तो आज हम उपसर्ग के बारे में डिस्कस करेंगे कि उपसर्ग किसे कहते हैं और उसके कुछ एग्जाम्पल्स भी हम देखेंगे। डेफिनेशन, जो शब्दांश किसी शब्द के पहले जुड़ते हैं उन्हें उपसर्ग कहते हैं। यानी कि ऐसे शब्दांश, सब शब्दों के ऐसे छोटे छोटे हिस्से जो किसी शब्द के पहले जुड़ते हैं। कब जुड़ेंगे वो? पहले जुड़ेंगे तो उन्हें हम क्या कहते हैं? उपसर्ग कहते हैं। जैसे कि ये ग्रीन बॉक्स में ध्यान से देखिएगा, एक शब्द है अपमान। अब इस शब्द में अपमान में जो मान है ये है मूल शब्द, यानी कि जो मान है इसका कोई अर्थ होता है, ये एक शब्द है। और इसके साथ हमने जब इसके आगे अप लगा दिया तो शब्द क्या बन गया हमारा? अपमान। इस तरह से एक नया शब्द बना और जो उसमें एक हमने शब्द जोड़ा वो था अप। तो जो ये अप है ये हमारा कहलाता है उपसर्ग। नेक्स्ट देखिए, अप्रसन्न। प्रसन्न हमने सभी ने सुना है, एक शब्द होता है प्रसन्न, यानी कि खुश होना। अगर हम इसके आगे आ लगा दे, आ एक शब्दांश है, यानी कि एक शब्द का टुकड़ा, एक हिस्सा है, छोटा शब्द है। तो जब इसको हम यूज़ करते हैं अप्रसन्न, तो हमारा आ क्या कहलाएगा? उपसर्ग। ऐसे ही सज्जन में जन शब्द है, जब उसमें हम सत आगे जोड़ते हैं तो बनता है सज्जन। क्लियर? नेक्स्ट, अब यहाँ थोड़ा अलग तरीके से समझते हैं। हमारा एक शब्द है अवसर। अवसर में अगर हम आगे सु लगाएंगे तो क्या बनेगा? सुअवसर। क्या बना हमारा? सुअवसर। तो उपसर्ग क्या हुआ? सु। देश, देश में जब वी लगा दिया हमने, वी उपसर्ग का प्रयोग किया तो बना हमारा शब्द विदेश। ऐसे ही गति एक शब्द होता है, जब हमने उसके सामने प्र लगाया तो हमारा एक नया शब्द बना जिसका अर्थ हुआ प्रगति, यानी कि प्रोग्रेस। डन। तो उपसर्ग जो है ऐसे छोटे छोटे शब्दांश होते हैं जो किसी एक शब्द के आगे यूज़ किए जाएंगे और उसके बाद एक नया शब्द बनेगा और उसका एक अपना ही अलग मीनिंग होता है। डन।
वही चीज़ इसने हमें समझाई है। इन शब्दांशों के जुड़ जुड़ जाने से मूल शब्दों के अर्थ में कुछ विशेषता या परिवर्तन आ जाता है। जैसे हमने अभी डिस्कस किया, शब्द था गति, यानी कि स्पीड, जब उसमें हमने उपसर्ग जोड़ दिया तो एक नया शब्द बन गया प्रगति, जिसका अर्थ हुआ प्रोग्रेस। तो या तो शब्द में कोई विशेषता आएगी या उसका मीनिंग ही चेंज हो जाएगा। जैसे कि मान का अर्थ होता है इज्जत। मान का मतलब क्या होता है? इज्जत। अगर हमने उसके आगे अप उपसर्ग को जोड़ दिया तो शब्द बन गया अपमान। अपमान मीन्स बेइज्जती। क्लियर? आई होप कि आपको समझ आया होगा। कुछ और उपसर्ग के साथ शब्दों को देखते हैं। ये सभी जो हमारे दिए गए हैं उपसर्ग है। बहुत सारे उपसर्ग होते हैं जिनका अर्थ दिया गया है और उन उपसर्ग का प्रयोग करके कुछ नए शब्दों को बनाया गया है। हम सारे शब्दों को नहीं करेंगे। फिफ्टीन शब्द है, उपसर्ग है, फिफ्टीन उपसर्ग जिनको हम यूज़ करके शब्दों को बनाएँगे। जैसे कि आ। आ का मतलब होता है तक या इधर। तो आ उपसर्ग के कौन कौन से शब्द बनेंगे? आजन्म, जन्म में लगाया आ मीन्स आजन्म, आक्रमण और आजीवन। नेक्स्ट है अति। अति मीन्स बहुत या फिर अधिक। अत्यंत, अत्यधिक, अतिरिक्त। कई बार जो है, जो हम उपसर्ग को ऐड करते हैं तो कुछ चेंज हो जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए, रिक्त में जब अति जोड़ा तो अतिरिक्त, लेकिन यहाँ पर जो अति है वो थोड़ा चेंज होके अत हो गया और अधिक, अत्यधिक, इस तरह से थोड़ा चेंज हो जाता है। नेक्स्ट अनु। अनु मीन्स पीछे, अनुरूप, अनुचर, अनुगामी। नेक्स्ट शब्द है हमारा अधि। अधि मीन्स ऊपर या समीप। अधिनायक, अधिकारी, अधिकरण। नेक्स्ट अव। अव मीन्स नीच या फिर बुरा। अवगुण, अवलंब या फिर अवशेष। नेक्स्ट है उप। उप मीन्स छोटा या समीप, जैसे कि उपवास, उपदेश, उपकर्म। नेक्स्ट प्रति। प्रति मीन्स और या फिर विपरीत। प्रत्येक, प्रतिकूल, प्रतिदिन। नेक्स्ट स यानी कि साथ, सफल, सक्रिय, सपरिवार। तो इस तरह से कुछ शब्द हैं जिनको मैंने टिक किया है। इन सभी शब्दों को आप पढ़ेंगे और अपने रजिस्टर में नोट करेंगे।
स्टूडेंट्स, जो हमारे नेक्स्ट पेज पर, पेज नंबर 371 पर जो शब्द ये दिए गए हैं, इनको आप खुद रीड कीजिए और समझिए। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है प्रत्यय, इसको हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। आज की क्लास में इतना ही। Thank you and have a nice day.